Hello friends, welcome back Angel boutique fashion. मैं हूं नीलम। आज के इस वीडियो में हम purani salwar se sharara बनाने वाले हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। अगर आप भी बनाना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर और चा-, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें इसकी मोहरी को काट कर अलग कर देना है और ऊपर से भी बेल्ट को इससे अलग कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसकी मोहरी काट कर अलग कर ली है और ऊपर से इसकी सिलाई को निकाल दिया है। फ्रेंड्स, इसमें जो दो पोंचे होते हैं और चार कुंदे होते हैं, हमें इनमें से दो पोंचों को भी अलग कर लेना है। देखिए ऐसे हमने ये दो पोंचे हैं, इन्हें अलग कर लिया है। ऊपर ये बेल्ट है, इसे फोल्ड करके रख लेना है और पोंचों को भी ऐसे फोल्ड कर लेना है। इससे हम अपने शरारे का ऊपर का हिस्सा, जिसे कैफरी बोलते हैं, उसे बनाने वाले हैं। ये पोंचे हैं हमारे, इसे ऐसे करके रख लेते हैं। बेल्ट हमारी पूरी है, इतनी ही हमें चाहिए। इसे भी फोल्ड करके रख लेते हैं। अब हम अपने शरारे का ऊपर का हिस्सा निकालने वाले हैं। तो सबसे पहले हम अपने आसन का निशान लगाएंगे, जिसे क्रॉस लाइन भी बोलते हैं। ये हमारा शरारे का नीचे का हिस्सा है। आपको जितना भी खुला रखना है आप उतना रख सकते हैं। मैं यहाँ ग्यारह पर निशान लगा रही हूँ, मुझे ग्यारह इंच चाहिए। और ऊपर से हम आसन का निशान लगाते हैं। मैं यहाँ चौदह पर निशान लगाती हूँ। फ्रेंड्स, हमने इसे इसमें बेल्ट में ऊपर से नेफे को भी उधेड़ लिया है। ऐसे हमें चौदह पर निशान लगाना है। हमारी बेल्ट फोल्ड करके ग्यारह है, तो इधर से भी हम ग्यारह पर निशान लगाएंगे। यहाँ से भी हम ग्यारह पर निशान लगाते हैं और इस लाइन को ऊपर तक सीधा कर देते हैं। इंची टेप की मदद से ऐसे हमें इसे सीधा कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये निशान लग चुका है। अब इसे यहाँ से दो इंच आगे की तरफ करते हैं और यहाँ से अपने आसन की गोलाई करते हैं। यहाँ से भी दो इंच पर निशान लगाना है और यहाँ से हम अपने आसन की गोलाई करते हैं और इसे यहाँ से नीचे मिला देते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हमारी सभी निशानियाँ लग चुकी हैं। अब हम इसे काट देते हैं और ये हमारा शरारे का ऊपर का हिस्सा है। में से कुछ भी समझ ना आए तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, कट करने पर हमारी कैफरी कुछ ऐसी दिखाई देती है। अब हम इसमें, अब हम अपनी कैफरी के नीचे जो दो कुंदे जुड़े हुए हैं, हमने उन्हें अलग नहीं किया है, उसे रख लेते हैं। और आपको सारे की जितनी भी लेंथ चाहिए उससे तीन इंच एक्स्ट्रा आपको ले लेना है। ऐसे हमें दो जुड़े हुए कुंदे हैं जो उन्हें नीचे रख लेना है और अपने शरारे की लेंथ को माप लेना है। मुझे बारह इंच और चाहिए तो मैं बारह बारह इंच पर आगे निशान लगाऊंगी। ऐसे अपने पूरे की शरारे की लंबाई को हमें माप लेना है। मैंने यहाँ सैंतीस इंच पर निशान लगाया है और ये हमारा नीचे बारह इंच आया है तो मैं बारह बारह इंच करके नीचे कुंदे पर निशान लगा लेती हूँ और इसे कट कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, ये हमारी कैफरी के एक टांग की में जो जुड़ जॉइंट होता है जिसके हमें प्लेट्स डालने होते हैं वो एक टांग का है, दूसरा हमें बाद में कट कर लेना है। ऐसे अब हम इसे काट लेंगे। फ्रेंड्स देखिए, अब हमने इसे काट लिया है। बाकी जो हमारा कपड़ा बच गया है हम उसमें से दो जॉइंट पार्ट निकालेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इसे स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, इतने चुन्नट हमें काफ़ी होते हैं, लेकिन ये कपड़ा बच गया है तो मैं इसका भी इसमें यूज कर रही हूँ। बारह इंच के दो पार्ट और निकाल लूँगी और इसमें दोनों साइड में जोड़ लग जाएगा। ऐसे हमें कट कर लेना है। इसकी लेंथ भी हमें उतनी ही रखनी है जितनी हमने पहले वाले पार्ट की रखी थी। ऐसे हम इसे कट कर लेते हैं। और इसमें हमें इसे जॉइंट करना है। ये कैपरी के बाद नीचे वाला हिस्सा है जिसके हमें बड़ी सिलाई लगाकर प्लेट्स डालने हैं। एक इस तरफ जोड़ लगाना है और दूसरा दूसरी तरफ जोड़ लगाना है। फ्रेंड्स, ऐसे ही हमें अपने दूसरे कुंदे में से दूसरी कैप टांग के लिए जोड़ निकालना है। फ्रेंड्स, ये हमारे दूसरे कुंदे हैं, इसमें इसे हमने जो ये पार्ट निकाला था इसके ऊपर ऐसे रख कर इसे कट कर लेना है।
फ्रेंड्स देखिए, अब हम अपनी कैफरी की स्टिचिंग करने वाले हैं। ये जो बेल्ट है, हमें इसे इसके ऊपर इस कपड़े को ऐसे रख कर सिलाई लगानी है और ऐसे इसे पलट देना है। ऐसे ही हमें इसका दूसरा पार्ट भी तैयार करना है और इसके क्रॉस लाइन यानी इसके आसन पर भी सिलाई लगा लेनी है और ऊपर से हमें नेफे को भी मोड़ देना है। ऐसे यहाँ सिलाई लगानी है और इसे पलट देना है और इसके क्रॉस लाइन पर भी सिलाई लगा लेनी है आसन पर और ऊपर से इसके नेफे को भी मोड़ देना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसके नेफे को भी मोड़ दिया है और आसन को भी सील दिया है। हमारी कैफरी बनकर तैयार हो गई है। इसके बाद ये कुछ ऐसी दिखाई देती है। अब हम इसमें नीचे जो पार्ट हैं उनमें प्लेट्स डाले हुए हैं, उन्हें इसमें जॉइंट कर देते हैं। बड़ी सिलाई लगा कर धागा खींचने वाले प्लेट्स इसमें नीचे जॉइंट करने हुए हैं। ये देखिए हमारे कैफरी के नीचे वाले पार्ट हैं, चार छोटे पार्ट हैं और चार बड़े पार्ट। इन दो दो पार्टों को आपस में जॉइंट कर लेना है और दो दो छोटे पार्ट लगानी है। फ्रेंड्स, अगर आप ये छोटे पार्ट नहीं लगाना चाहते तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि इतने चुन्नट भी हमें शरारे में काफ़ी है। इन्हें जॉइंट लगाकर ऊपर बड़ी सिलाई लगाकर उसे एक धागे को खींच देना है और उसे कैफरी में स्टिच कर देना है। दो पार्ट इसमें लगाने हैं और बड़ी सिलाई को लगाकर धागे को खींचकर उसे कैफरी में जॉइंट कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने धागे को खींचकर इसमें इस पार्ट को जॉइंट कर दिया है। ऐसे ही हमें दूसरी साइड भी करना है, दोनों तरफ हमें ऐसे ही करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारे शरारे का फाइनल लुक। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट्स में मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करूँगी। Thank you for watching. यहाँ पर मैंने अपने शरारे को नीचे से फोल्ड नहीं किया है क्योंकि मैं इस पे नीचे पीको करवाने वाली हूँ। आप पीको भी करवा सकते हैं या फिर इसे नीचे से फोल्ड भी कर सकते हैं। Thank you.